वस्तुओं को अलग अलग दिशाओं से देखना। भाग तीन। Different views of 3D objects part three. आज हम जानेंगे कुछ ऐसी वस्तुओं के बारे में जिनका टॉप व्यू, साइड व्यू और फ्रंट व्यू एक जैसा होता है। और क्या सिर्फ़ तीन व्यू से पूरी वस्तु का आकार पता लगाया जा सकता है?
वंदना, कल मैं अलग अलग वस्तुओं के टॉप व्यू, साइड व्यू और फ्रंट व्यू बना रही थी। मुझे कुछ ऐसी वस्तुएँ मिली हैं जिनके आकार के बारे में तुम आसानी से नहीं बता पाओगी।
अच्छा फिर तो बहुत मज़ा आएगा। दिखाओ।
ये देखो।
अरे ये सभी व्यू तो वृत्त के आकार में ही है। ऐसा कैसे हो सकता है? क्या ये वाकई किसी वस्तु की ड्राइंग है?
हाँ, और ये बहुत आसानी से मिल भी जाती हैं।
ऐसा कैसे हो सकता है? हर वस्तु के तीनों व्यू अलग-अलग होने चाहिए।
अरे मेरे पास ऐसी एक और ड्राइंग है जिसमें एक ही वस्तु के तीनों व्यू एक ही जैसे हैं।
वो भी दिखाओ।
ये देखो।
ये सभी तो एक वर्ग के आकार में है और वो भी एक ही नाप के।
हाँ, अब बताकर दिखाओ।
चलो पहले दूसरी ड्राइंग से शुरू करती हूँ, जिसमें सभी एक वर्ग के आकार में हैं।
ठीक है, ये रही उसकी ड्राइंग।
मैं इसको बनाने की कोशिश करती हूँ। सबसे पहले इसके टॉप व्यू को बना लेते हैं। अब इसके फ्रंट व्यू को और अब आखिर में इसके साइड व्यू को बना लेते हैं। ओह, ये तो एक बॉक्स है।
बहुत अच्छा, मुझे तो लगा था तुम बता ही नहीं पाओगी।
अब तो मुझे वृत्ताकार ड्राइंग का भी आइडिया आ गया है।
अच्छा बताओ।
ये एक बॉल है। देखो, बॉल को कहीं से भी देखें, एक ही जैसी दिखाई देगी।
अरे वाह, ये तो तुमने बिना ड्राइंग के ही बता दिया।
हाँ, बॉक्स के बिना इसको बता पाना बहुत कठिन होता। अच्छा हुआ तुम आज ये ड्राइंग लेकर आई, नहीं तो मुझे कभी समझ ही नहीं आता कि कुछ ऐसी वस्तुएँ भी होती हैं जिनके सभी व्यू एक जैसे लगते हैं।
पर मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है।
क्या?
किसी वस्तु का साइड व्यू बनाने के लिए सिर्फ़ दाएँ व्यू ही क्यों बनाते हैं? बायां व्यू क्यों नहीं बनाते?
हो सकता है इसकी ज़रूरत ही ना पड़ती हो। इन तीन व्यू से बाकी व्यू पता लग जाते होंगे शायद।
नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा होता होगा।
एक काम करते हैं, तुम किसी वस्तु के तीन व्यू मुझे बनाकर दिखाओ, मैं उनसे वस्तु बाईं तरफ़ से कैसी दिखती है वो बताऊँगी।
ठीक है, मैं कोई ऐसी वस्तु की ड्राइंग बनाऊँगी जो दाएँ और बाएँ तरफ़ से अलग हो।
ठीक है, बनाओ।
ये देखो और बताओ ये क्या है?
देखने दो, इसका फ्रंट व्यू देखकर तो यह एक आयत जैसा लग रहा है। अब इसका साइड व्यू देखते हैं। साइड व्यू से देखने से ऐसा लग रहा है जैसे दो आयत पास-पास रखे हुए हैं। अभी तक तो मैं नहीं बता सकती कि इसका बायां व्यू क्या होगा। अब इसका टॉप व्यू दिखाओ। ये तो एक आयत है जो साइड से कटा हुआ है।
अब तुमने तीनों व्यू देख लिए, अब इसका बाएँ तरफ़ का व्यू बनाने की कोशिश करो।
पहले मैं इसको 3D में बनाने की कोशिश करती हूँ। अब तो मैं आसानी से इसके बाएँ तरफ़ के हिस्से को ड्रॉ कर सकती हूँ। देखो, यह इस तरह बना। पहले एक बड़ा आयत और फिर से एक छोटा आयत।
हम्म, तुम दाएँ व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू से बायां व्यू बना पाई। शायद इसलिए किसी वस्तु से सिर्फ़ तीन व्यू ही काफ़ी होते हैं।
हाँ, मुझे भी यही लगता है।
चलो, लंच टाइम खत्म होने वाला है, जल्दी से खाना खा लेते हैं।
आज आपने सीखा कुछ ऐसी वस्तुओं के बारे में जिनका टॉप व्यू, साइड व्यू और फ्रंट व्यू एक जैसा होता है और सिर्फ़ तीन व्यू से पूरी वस्तु का आकार पता लगाया जा सकता है।